जय हिंद cadets, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का defence wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हमारा पूरा देश indian air force day celebrate कर रहा है। आपको और मुझे गर्व होना चाहिए कि आज भारतीय वायुसेना का नाम उन वायुसेनाओं में लिया जाता है जो कि दुनिया में कहीं भी किसी भी तरह के मिशन को अंजाम देने में पूर्ण रूप से सक्षम है। भारतीय वायुसेना की बात की जाए तो इसे 8 अक्टूबर 1932 को एस्टेब्लिश किया गया था। हालांकि उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसे एस्टेब्लिश किया था ताकि वर्ल्ड वॉर टू के समय इससे सहायता प्राप्त की जा सके। उसके बाद इसकी पहली स्क्वाड्रन में पांच भारतीय पायलट्स को भी लिया गया। इनमें से एक भारतीय पायलट थे सुब्रतो मुखर्जी, जो आगे जाकर भारत के पहले वायुसेना प्रमुख बने थे। और उसके बाद जैसे ही हमारा देश आजाद हुआ 1950 के अंदर भारतीय वायुसेना को उसका पूर्ण स्वरूप मिला और उसके नाम के आगे जो रॉयल वर्ड लगा था उसे हटा दिया गया और royal Indian air force convert हो गया indian air force के अंदर। देखिए दोनों ही लोगोज हैं। ये पहला लोगो है 1932 का, जब भारतीय वायुसेना के आगे रॉयल लगाया जाता था, मतलब इसे कहा जाता था रॉयल indian air force. और ये दूसरा लोगो है जब 1950 के बाद रॉयल वर्ड को हटा दिया गया क्योंकि वो एक ब्रिटिश सत्ता की निशानी थी, और उसके बाद नाम हो गया भारतीय वायुसेना। अब अगर भारतीय वायुसेना के बारे में डिटेल से बात की जाए तो कई लोगों को सिर्फ ये लगता है कि भारतीय वायुसेना सिर्फ फाइटर प्लेन्स के बारे में है, ट्रांसपोर्टर्स के बारे में या हेलीकॉप्टर्स के बारे में, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज हम भारतीय वायुसेना के एक दूसरे पहलू को जानेंगे। ये एक ऐसा पहलू है जिसको लेकर कई सारे कैंडिडेट्स बहुत इंटरेस्टेड होते हैं और वो ज्वाइन करना चाहते हैं भारतीय वायुसेना की इस यूनिट को। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय वायुसेना की special forces unit Garud commandos को। जैसे ही नाम आता है स्पेशल फोर्सेस, आप समझ जाते हैं कि आपके सामने एक ऐसा सोल्जर आने वाला है जो किसी भी तरह के मिशन को अंजाम देने में सक्षम है, जिसका अपने शरीर पे और अपने दिमाग पे पूरी तरीके से नियंत्रण है। देखिए इन्हें स्पेशल फोर्सेस क्यों कहा जाता है? स्पेशल फोर्सेस का मतलब होता है कि इसके अंदर काम करने वाला हर व्यक्ति किसी भी तरह के मिशन को अंजाम दे सकता है। वो स्पेशली ट्रेंड होता है, उसे हर तरह की कंडीशन में ट्रेन किया जाता है ताकि हर तरीके के मिशन को वो व्यक्ति अंजाम दे सके। और हमारी भारतीय वायुसेना की स्पेशल फोर्सेस का नाम है गरुड़ कमांडो फोर्स। गरुड़ आपको याद होगा, श्री विष्णु भगवान के वाहन है गरुड़ जी, और उनके नाम पर ही इस फोर्स का नाम रखा गया गरुड़ कमांडो, क्योंकि ये भारतीय वायुसेना से रिलेटेड है। अब गरुड़ कमांडो को कैसे फॉर्म किया गया? Because Garud commando, Garud special forces India की सबसे लेटेस्ट स्पेशल फोर्सेस है। भारत के अंदर अगर बात की जाए तो इंडियन नेवी की स्पेशल फोर्सेस है मार्कोस, जिन्हें मरीन कमांडो के नाम से जाना जाता है, और इंडियन आर्मी की स्पेशल फोर्सेस है पैरा कमांडोज। पर भारतीय वायुसेना की स्पेशल फोर्सेस का नाम है गरुड़ कमांडोज, जिसे 2004 के अंदर फॉर्म किया गया था। चलिए अब इसकी हिस्ट्री के बारे में जानते हैं।
जहां तक गरुड़ कमांडोज की बात की जाए तो शुरुआती तौर पर indian air force में किसी भी स्पेशल फोर्सेस यूनिट की जरूरत महसूस नहीं हो रही थी। अब हुआ यह कि 2001 के अंदर जम्मू एंड कश्मीर में दो एयरबेस के ऊपर आतंकवादियों ने अटैक करा। इस अटैक के बाद यह लगा कि indian air force के पास भी खुद की एक स्पेशल फोर्सेस यूनिट होना बहुत जरूरी है जो कि ग्राउंड ऑपरेशंस को भी अंजाम दे सके, साथ ही साथ जितने भी एयर बेसेस हैं उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी उनको दी जा सके। और इसी बात पर फिर चर्चा होना शुरू हो गई। इसके बाद फाइनली यहां पर शुरुआत में कुछ लोगों की बैच को ट्रेन किया गया। शुरुआत में लगभग 1000 लोगों को लेने की बात की गई और बाद में 100 लोगों ने वॉलंटियर किया indian air force में गरुड़ कमांडो बनने के लिए। शुरुआत में इस फोर्स को कहा गया टाइगर फोर्स, पर बाद में इसका नाम चेंज कर दिया गया और बाद में इसे कहा जाने लगा गरुड़ कमांडो। शुरुआती तौर पर 100 लोगों को ट्रेन किया गया, पर उसमें से केवल 62 ही क्वालिफाई कर पाए और 2004 के अंदर पहली बार यह मौका था जब गरुड़ कमांडोज को फाइनली इंट्रोड्यूस कर दिया गया और भारतीय वायुसेना के पास उनकी एक ऑफिशियल स्पेशल फोर्सेस यूनिट थी जिन्हें नाम दिया गया गरुड़ कमांडोज। अब अगर आपको यह लग रहा है कि गरुड़ कमांडोज सिर्फ भारत में ही अपनी सेवाएं देते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Garud commandos specifically United Nations के पीस कीपिंग मिशन में काफी सक्रिय हैं। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो कांगो के अंदर गरुड़ कमांडोज बहुत ज्यादा सक्रिय है। साथ ही साथ जम्मू और कश्मीर के अंदर काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस को भी अंदर भी उनका काफी बड़ा योगदान है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब सवाल यह आता है कि आप लोग कैसे गरुड़ कमांडो बन सकते हैं, आप कैसे इस स्पेशल फोर्सेस यूनिट को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, गरुड़ कमांडो की सबसे अच्छी बात यह होती है कि गरुड़ कमांडो बनने के लिए जरूरी नहीं होता है कि आप सबसे पहले indian air force को ज्वाइन करें, ऐसा नहीं होता है। जैसे अगर आपको पैरा कमांडो बनना है तो सबसे पहले आपको इंडियन आर्मी ज्वाइन करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप पैरा कमांडो बन सकते हैं। अगर आपको मार्कोस ज्वाइन करना है तो सबसे पहले आपको इंडियन नेवी ज्वाइन करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप मार्कोस ज्वाइन कर सकते हैं। पर गरुड़ कमांडो बनने के लिए ऐसा कोई भी जरूरत नहीं होती है, आप डायरेक्टली इस कमांडो यूनिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एयरमैन सेंटर्स के अंदर आप जा सकते हैं, समय समय पर गरुड़ कमांडोज की भर्तियां निकलती है और आप डायरेक्टली जाकर इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में हिस्सा ले सकते हैं। पर एक बात याद रखिएगा कि आप अपने जीवन में केवल एक बार इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक भी बार रिजेक्ट हो गए तो दूसरी बार आप गरुड़ कमांडो बनने के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये प्रोसीजर है। इसके अलावा भी अगर आप indian air force को ज्वाइन कर चुके हैं उसके बाद भी आप गरुड़ कमांडो बनने के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पर एज एयरमैन भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। शुरुआत से ही आप डायरेक्टली गरुड़ कमांडो के सिलेक्शन प्रोसेस का हिस्सा बन सकते हैं। हालांकि इसकी ट्रेनिंग काफी मुश्किल होती है। चलिए आइए अब बात करते हैं गरुड़ कमांडोज की ट्रेनिंग की। जहां तक ट्रेनिंग की बात की जाए तो गरुड़ कमांडोज की बेसिक ट्रेनिंग सबसे लंबी है। जितनी भी स्पेशल फोर्सेस की बेसिक ट्रेनिंग है उसमें सबसे लंबी बेसिक ट्रेनिंग गरुड़ कमांडो की होती है। शुरुआत का तीन महीने का जो पीरियड होता है वो आपको प्रोविजन पीरियड होता है, जिसमें रिजेक्शन रेट सबसे ज्यादा होता है। वो कहते हैं ना, छटनी कर दी जाती है कि जो कैपेबल है केवल वही व्यक्ति यहां पर टिक जाता है, वही व्यक्ति यहां पर टिक पाता है। और शुरुआत के तीन महीने आपको बिताने होते हैं गरुड़ रेजिमेंटल ट्रेनिंग सेंटर के अंदर। यहां पर आपका ये प्रोविजन पीरियड होता है जो तीन से साढ़े तीन महीने तक चलता है। बहुत कड़ी ट्रेनिंग यहां पर होती है। आपका फिजिकली पूरी तरीके से आपको निचोड़ लिया जाता है, आपको चेक किया जाता है कि क्या आप एक कमांडो बनने लायक हैं भी या नहीं है। और बात सिर्फ आपकी शारीरिक क्षमताओं की नहीं होती है, यहां पर आपकी मानसिक क्षमताओं को भी चेक किया जाता है। आपको परखा जाता है कि क्या आप उस प्रेशर को झेल सकते हैं जो कि एक कमांडो को हैंडल करना पड़ता है। जो कैंडिडेट्स इस तीन साढ़े तीन महीने की ट्रेनिंग के बाद इसे झेल लेते हैं, जो नहीं झेल पाते हैं उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता है और इस प्रोविजन पीरियड के बाद जो बच जाते हैं उन्हें आगे भेजा जाता है। आगे जाने के बाद ये स्पेशल ऑपरेशंस ट्रेनिंग लेते हैं भारत की तीन अलग-अलग फोर्सेस के साथ। ये तीनों फोर्सेस यहां पर मैं बात कर रहा हूं, ये स्पेसिफिकली अलग-अलग स्पेशल ऑपरेशंस को अंजाम देने में ये तीनों यूनिट्स काफी सक्षम है। जैसे स्पेशल फ्रंटियर फोर्स की बात कर ली जाए, पैरा कमांडोज की बात कर ली जाए या एनएसजी की बात कर ली जाए, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स की, इन तीनों के साथ गरुड़ कमांडोज ट्रेनिंग में हिस्सा लेते हैं। और ट्रेनिंग किस बात की करते हैं? ट्रेनिंग करते हैं स्पेशल ऑपरेशंस की। स्पेशल ऑपरेशंस नॉर्मल ऑपरेशन से थोड़े से अलग होते हैं। जैसे होस्टाइल सिचुएशन के अंदर किसी होस्टेज जोन के अंदर किसी को बचाना हो या अपहरणकर्ताओं को मार गिराना हो, विमान के अंदर जाके लोगों को बचाना हो, इस तरह के स्पेशल ऑपरेशंस को अंजाम देने की ट्रेनिंग यहां पर दी जाती है। अर्बन वॉरफेयर भी यहां पर सिखाया जाता है, क्योंकि आज के समय में अर्बन वॉरफेयर एक बहुत बड़ा और बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गया है। साथ ही साथ मॉडर्न वॉरफेयर की ट्रेनिंग भी यहां पर दी जाती है। इसके बाद, इस ट्रेनिंग के बाद इन्हें भेजा जाता है पैराट्रूपर्स ट्रेनिंग स्कूल आगरा के अंदर, जहां पर ये हा हो और हालो जंप करते हैं। हा हो का मतलब हाई एल्टीट्यूड हाई ओपनिंग और हा लो का मतलब हाई एल्टीट्यूड लो ओपनिंग। इस दोनों तरह की प्रैक्टिसेस को ये करते हैं। ये प्रैक्टिस वो इंडियन आर्मी के साथ करते हैं और इसके बाद उनकी पैराट्रूपर्स की ट्रेनिंग भी यहां पर कंप्लीट की जाती है, जो कि आगरा में होती है। काफी टफ ट्रेनिंग होती है, कुछ ही लोग यहां तक टिक पाते हैं। समझिएगा, ये फेज बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और पूरा ट्रेनिंग का जो फेज है वो तीन से साढ़े तीन साल तक का होता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। और इसमें एक और बात इंपॉर्टेंट होती है कि जो व्यक्ति एक बार गरुड़ कमांडो बन गया है उसको पूरे जीवन भर एज अ गरुड़ कमांडो ही सर्व करना पड़ेगा। आप ये नहीं कर सकते कि आप फिर air force की किसी दूसरी यूनिट में आपने ट्रांसफर ले लिया, जी नहीं।
आपको अगर एक बार गरुड़ कमांडो के लिए सिलेक्ट कर लिया गया है तो आपका पूरा career as a Garud commando ही जाएगा। इसी यूनिट के अंदर आप अपना पूरा करियर का निर्वाह करते हैं। आगे हम बात करते हैं, इस ट्रेनिंग के बाद इन्हें भेजा जाता है diving school, naval diving school के अंदर भेजा जाता है। वहां पर इन्हें डाइविंग की ट्रेनिंग कराई जाती है। सोचिए, स्पेशल फोर्सेस है, हर जगह ट्रेनिंग करवाई जाती है ताकि किसी भी तरह के मिशंस को ये अंजाम दे सकें। और उसके बाद इन्हें भेजा जाता है सी आई जे डब्ल्यू एस के अंदर। सी आई जे डब्ल्यू एस मतलब counter insurgency and jungle warfare school, यहां पर भेजा जाता है और जंगल वॉरफेयर की ट्रेनिंग दी जाती है। यहां पर पर्टिकुलरली इंडियन आर्मी के साथ ये ट्रेनिंग करते हैं और यहां पर इंडियन नेवी के जो डाइवर्स हैं, जो बहुत ही ट्रेंड होते हैं, जो मार्कोस को ट्रेनिंग देते हैं, वो इन्हें ट्रेन करते हैं कई तरह के स्पेशल ऑपरेशंस के लिए और कई तरीके के डाइविंग ऑपरेशंस के लिए भी। गरुड़ कमांडोज की पूरी ट्रेनिंग का पीरियड लगभग साढ़े तीन साल का होता है। साढ़े तीन साल के बाद जो कमांडो बाहर निकल कर आता है वो इस तरह का पर्सन होता है जो दुनिया में कहीं पर भी किसी भी तरह के मिशन को अंजाम देने में पूर्ण रूप से सक्षम होता है। अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद गरुड़ कमांडोज को इंडियन आर्मी की कई यूनिट्स के साथ अटैच भी किया जाता है ताकि ऑपरेशंस का एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस उन्हें हो। यहां पर जम्मू कश्मीर पर भी उन्हें डिप्लॉय किया जाता है। इसके बाद कई एयर बेसेस के अंदर उन्हें डिप्लॉय किया जाता है और एयर बेस की सुरक्षा की जिम्मेदारी गरुड़ कमांडोज को दी जाती है। इतना ही नहीं, United Nations peace keeping mission के अंदर भी गरुड़ कमांडोज को भेजा जाता है। और स्पेसिफिकली यहां पर मैं कांगो की बात करूंगा क्योंकि कांगो के अंदर इनका योगदान बहुत ज्यादा है। अब गरुड़ कमांडोज किन किन चीजों में ट्रेंड होते हैं? देखिए, जब भी एक स्पेशल फोर्सेस के पर्सन की बात की जाती है तो आप ये मानिए लगभग वो हर चीज के अंदर ट्रेंड होता है। साढ़े तीन साल के अंदर उसे इस तरह का व्यक्ति बना दिया जाता है जो कि हर तरह के वेपन को चलाने में पूर्ण रूप से सक्षम होता है और हर तरह की क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट के अंदर भी उसे महारत हासिल होती है। अब जैसे यहां पर देखा जाए कि क्लोज क्वार्टर कॉम्बैट हो जाए, combat search and rescue, counter terrorism, hostage rescue, peace keeping, special operations, इन सारी चीजों के लिए एक कमांडो को ट्रेन किया जाता है, तभी इतना समय लगता है। तभी आपने देखा कि इंडियन आर्मी के स्पेशल फोर्सेस के साथ ट्रेन किया जाता है, इंडियन नेवी के डाइविंग स्कूल में ट्रेन किया जाता है, ताकि मिशन किसी भी तरह का हो उसे कंप्लीट किया जा सके। और इसके बाद हम देखते हैं कि गरुड़ कमांडोज ने कुछ स्पेसिफिकली मिशंस को अंजाम दिया है। जैसे जम्मू कश्मीर में इंसर्जेंसी को रोकने में इनका योगदान काफी रहा है। कांगो के अंदर मैंने आपको बताया था कि कांगो के अंदर जो सिक्योरिटी को वो मेंटेन कर रहे हैं उनके योगदान को पूरी दुनिया जानती है और पूरी दुनिया गरुड़ कमांडोज की सराहना करती है। इसके अलावा 2016 में जो पठानकोट एयरबेस पे अटैक हुआ था उस समय पर भी गरुड़ कमांडोज ने इस मिशन को बहुत अच्छी तरीके से अंजाम दिया था और इस अटैक को पूरी तरीके से विफल करने में भी उनका एक योगदान था। तो ये पूरा गरुड़ कमांडोज के बारे में हमने जाना। आप भी इस स्पेशल फोर्सेस यूनिट को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको काफी कड़ी मेहनत करनी होगी। और एक बात हमेशा याद रखिए कि शरीर कुछ भी नहीं है, एक स्पेशल फोर्सेस कमांडो के लिए उसका दिमाग सब कुछ होता है कि अगर आप दिमाग से अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं, दिमाग से फोकस है, तो आप एक स्पेशल फोर्सेस के कमांडो बन सकते हैं। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।